वेलकम एवरीवन। तो आज आपके सामने आपके अपने Badal Sarkar Sir एक नई चीज लेके आए हैं और वो नई चीज क्या है आपके सामने दिख रहा होगा, master stroke batch root words. Root words क्या होता है, आपने अक्सर इसका नाम सुना होगा। root words वो चीजें होती है, एक ऐसा वर्ड का फॉर्म होता है जो बेसिक फॉर्म होता है। बेसिक फॉर्म कहने का मतलब हुआ कि अब उस वर्ड को आप ब्रेक नहीं कर सकते हैं, तोड़ नहीं सकते हैं, ठीक है मेरे भाई। और एक रूट वर्ड से हम बहुत सारे वर्ड्स बनाना सीखेंगे, कम से कम 15 से 20 वर्ड्स आप सीखेंगे आपके एग्जामिनेशंस के लिए। और आपके डे टू डे लाइफ में बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम आते हैं जहां पे vocab के कारण आप english बोल नहीं पाते हैं या फिर क्वेश्चंस आपसे बन नहीं पाते। तो हमारे सामने एक प्यारा सा रूट वर्ड है Ego. ये तो आपको पता है ना, कहीं भी Ego रहता है इसका मतलब होता है सेल्फ की बात करते हैं या फिर आई की बात करते हैं, खुद की बात करते हैं। क्लियर है? ये बड़ा प्यारा सा रूट वर्ड है। अब अगर हम बात करें Ego का मतलब क्या है तो ये तो हम जान चुके हैं। अब किसी भी वर्ड के लास्ट में याद रखना आईएसटी सफिक्स किया जाए। क्या सफिक्स किया जाए भाई? आईएसटी सफिक्स किया जाए तो वो उससे रिलेटेड पर्सन की बात करता है। किस चीज की बात करता है मेरे भाई? पर्सन को दिखाने की कोशिश करता है। If your selfishness greed hurt other people, अगर आपकी लालच, आपका सेल्फिशनेस की वजह से किसी को हर्ट होता है या फिर आप उसे क्या करते हैं, हर्ट फील कराते हैं, तो वो कहा जाता है ईगोइस्ट। इसी से रिलेटेड एक और बड़ा प्यारा सा वर्ड हमारे सामने है, ईगोटिस्ट। इससे पहले वाला हमने जो वर्ड देखा था वो क्या था मेरे भाई? Egoist. And the next word is egotist. Basic difference समझने की कोशिश करेंगे। When you think you are better and more important than other people. बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपने आप को दूसरों के कंपैरिजन में बेहतर महसूस करते हैं, भाई मैं तो उससे बेटर हूं। ऐसे कंडीशन में जब आप अपने आप को ज्यादा इंपॉर्टेंट फील कराना चाहते हैं या फिर खुद में फील करते हैं तो उस केस में हम ईगोटिस्ट का यूज करते हैं। याद रखिएगा, बहुत प्यारा सा वर्ड है और अक्सर ऐसा देखा गया है एग्जामिनेशंस की अगर मैं बात करूं तो वहां पे कहीं ना कहीं ये आपके कंफ्यूजन का बहुत बड़ा रीजन बनता है, खासकर क्लोज स्टेट्स में और साथ में फिल इन द ब्लैंक्स में। अच्छा, नेक्स्ट वर्ड देखिए, बड़ा प्यारा सा वर्ड हमारे सामने आ रहा है, इगोसेंट्रिक। अच्छा, Ego का तो मतलब हम जान चुके हैं, और सेंट्रिक का मतलब क्या होता है? सेंट्रिक का मतलब होता है किसी भी चीज का centre. One who thinks himself as centre of everything happening around. मतलब कि क्या है, extreme form of the egoist, जो हमने पहला वर्ड जाना। इसका मतलब यह हुआ कि कोई इंसान ऐसा सोचता है कि जो कुछ भी हो रहा है उसके चारों तरफ, अच्छी चीजें अगर हो रही है, बुरी चीजें हो रही है, whatever happening around हिम और हर, इसका मतलब क्या है पता है? सारा का सारा क्रेडिट वो खुद लेना चाहते हैं। भाई तेरा रिजल्ट हो गया, इसमें मेरा ही क्रेडिट है, मेरा रिजल्ट हो गया, इसमें मेरा ही क्रेडिट है। भाई साहब इस बार जो है ना यूएस के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप बनेंगे, उसमें भी मेरा ही क्रेडिट है। तो ऐसे पर्सन जो खुद में सेंट्रलाइज्ड है, खुद में सेंट्रिक हुआ है, उसे हम बोलेंगे ईगोसेंट्रिक। अल्टर Ego बड़ा प्यारा सा वर्ड है। पहले मैं डेफिनेशन दिखाता हूं क्या है, क्योंकि डेफिनेशन मैंने इसलिए लिखा, देखो हिंदी मीनिंग भी मैं डायरेक्ट बता सकता हूं, लेकिन इसका डबल बेनिफिट्स है। और वो बेनिफिट्स क्या है, एक तो आपका रूट वर्ड समझ में आ रहा है, और साथ में ऐसा होता है ना एग्जामिनेशन में कि इसको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में देके पूरा का पूरा definition, and you will be given four different options and you have to choose the right one. Okay, so refers to someone with whom you are so close that you do the same things, think alike, react similarly. मतलब कि आप क्या करते हैं कि वैसे इंसान को रेफर करते हैं जिसके साथ आप बहुत क्लोज हैं और आप उसी के जैसा सिमिलर मिरर इमेज की जैसा आप उसे कॉपी करते हैं, उसके जैसा करने की कोशिश करते हैं, तो वो अल्टर Ego कहलाता है। Mirror image of each other, जैसे सीता गीता, इस तरीके का चिंकी मिंकी, तो वो एक दूसरे को क्या करते हैं, कॉपी करने की कोशिश करते हैं। उस केस में हम अल्टर Ego का यूज करते हैं। बात समझ में आ रहा? हमने जो अभी रूट वर्ड सीखा वो Ego से रिलेटेड था, और ऐसा नहीं है कि Ego से इतने ही हैं, लेकिन डे टू डे लाइफ में इतने सारे वर्ड्स ही यूज किए जाते हैं Ego से रिलेटेड, और आप इसे नाउन फॉर्म में, वर्ब फॉर्म में यूज कर सकते हैं, फॉर्म को चेंज करके, वो मैं आगे भी डिस्कस करूंगा। और ऐसे लगातार सेशंस आएंगे। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे पूरे के पूरे पूरे के पूरे important root words को पढ़ाने में लगभग 15 से 20 सेशंस लगेंगे। तो 15 से 20 वीडियोस आपके सामने आने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और अगर लगता है कि सर को कमेंट सेक्शन में जाके कुछ कमेंट किया जाए तो बिल्कुल कीजिएगा। Thank you everyone, take care.